सो हे गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको AutoCAD की एक ऐसी प्यारी सी ट्रिक बताऊंगा जो आपकी प्रोडक्टिविटी को तो बढ़ाएगा ही, साथ साथ आपको AutoCAD में प्रो भी बनाएगा, जिसका इस्तेमाल करके आप किसी को भी इंप्रेस कर सकते हो कि आप कितने प्रो हो AutoCAD के अंदर। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मान लीजिए कोई इस टाइप के आपके पास ड्राइंग है और इसको ड्रॉ करना है, तो आपके दिमाग में क्या आ रहा होगा, किस तरीके से हम इस ड्राइंग को ड्रॉ कर सकते हैं। दो टाइप से कर सकते हैं, एक तो सिंपली आप इसको कॉपी कर सकते हो या फिर इसको एरे करके आप बना सकते हो। बट एक और प्रो तरीका है, उसी को मैं आज बताऊंगा। तो चलिए फिर अब ड्रॉ करके देखते हैं कि किस तरीके से हम उस ट्रिक का इस्तेमाल करके इस टाइप की ड्राइंगों को ड्रॉ करेंगे। तो सिंपली हम यहाँ पे इसको ड्रॉ करने के लिए सिंपली यहाँ पे सर्किल ड्रॉ कर लेते हैं और सर्किल का जो डायमीटर दिया है वो यहाँ पे दे रखा है सेवन का, तो मैं सेवन पुट करता हूँ और एंटर प्रेस कर देता हूँ। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, फाइव सर्किल बनाने हैं फिफ्टीन फिफ्टीन के डिस्टेंस के अंदर। तो चलिए आप समझते हैं कि किस तरीके से वो ट्रिक हमें यहाँ पे इस्तेमाल करनी है। तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, सर्किल को सेलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड से प्रेस करेंगे C O enter, C O enter मतलब कॉपी करेंगे और फर्स्ट सर्किल को यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे कॉपी करेंगे, कितने के डिस्टेंस पे, फिफ्टीन डिस्टेंस पे कॉपी कर लेंगे। तो ये हमारा पहला सर्किल जो है यहाँ पे कॉपी हो गया। अभी आपको कमांड से बाहर नहीं आना है। अब यहाँ से हमारा ट्रिक जो है वो स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है कीबोर्ड से A enter, A for array, यहाँ पे हमने एंटर कर दिया। अब यहाँ पे हमें डालना है एंटर नंबर ऑफ आइटम, कितने नंबर ऑफ आइटम हम यहाँ पे चाहिए, हमें कितने चाहिए, one two three four five. तो हम यहाँ पे सिंपली फाइव पुट करेंगे, एंटर प्रेस कर देंगे। अब यहाँ पे हमें डालना है डिस्टेंस, कितने डिस्टेंस पे हमें यहाँ पे सर्किलों को रखना चाहते हैं। तो डिस्टेंस हमें यहाँ पे कितना दे रखा है फिफ्टीन, तो हम यहाँ पे फिफ्टीन पुट करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। राइट क्लिक करेंगे, एंटर पे क्लिक करके सिंपल इस तरीके से देखिए कितनी आसानी से हमने पांच सर्किलों को ड्रॉ कर लिया। तो ये एक प्रो तरीका है। आपके दिमाग में आ रहा होगा सिर्फ कॉपी करके भी तो बना सकते हैं, लेकिन ये एक प्रो तरीका। अभी पांच सर्किल थे इसलिए आपको आसान लग रहा था। मान लीजिए आपके पास कोई एन नंबर ऑफ सर्किल है, इस तरीके से एन नंबर ऑफ सर्किल है, तब आप क्या करोगे, तब थोड़ी ना आप कॉपी करते रहोगे, कैलकुलेट करते रहोगे कि यहाँ से यहाँ डिस्टेंस है फाइव, फाइव के बाद टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, इस तरीके से एन नंबर्स ऑफ हो जाएंगे, तो कैलकुलेट करने में आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। तो सिंपली यहाँ पे क्या करिए, इसी ट्रिक का इस्तेमाल करिए, सर्किल को ड्रॉ करिए। आप जो भी डिस्टेंस पे आप सर्किल को रखना चाहते हैं सिंपली क्या करिए, पहले सर्किल को कॉपी करिए, सी ओ एंटर प्रेस करके। मान लीजिए मैं यहाँ पे इसको कॉपी करता हूँ और डिस्टेंस डाल देता हूँ यहाँ पे मैं थर्टी और एंटर प्रेस करता हूँ। पहला सर्किल हो गया। अब सिंपली ए प्रेस करूंगा, एंटर प्रेस करूंगा। अब मान लीजिए मुझे हंड्रेड, टू हंड्रेड जितना भी चाहिए, तो मेरे को टू हंड्रेड चाहिए, मैं यहाँ पे टू हंड्रेड पुट करूंगा और एंटर प्रेस करूंगा और डिस्टेंस पुट कर दूंगा। कितनी है यहाँ पे डिस्टेंस डालनी है हमने, थर्टी पुट करनी है और एंटर प्रेस कर देंगे। राइट क्लिक करेंगे, एंटर पे क्लिक करके बाहर आ जाएंगे। तो इस तरीके से सिंपल बहुत आसानी से हम इस टाइप के ड्राइंगों को ड्रॉ कर सकते हैं। और देखिए हमने यहाँ पे सर्किल तो ड्रॉ कर लिया, अब इसी के साथ साथ हम इस लाइनों को भी ड्रॉ कर सकते हैं। कैसे, लाइन पे क्लिक करेंगे, सिंपली एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। पहला लाइन हमने बना लिया। अब इसको भी सेम उसी तरीके से करना है। पहले लाइन को क्या करेंगे, सी ओ एंटर करके कॉपी करेंगे और डिस्टेंस डाल देंगे, कितने पे कॉपी करना है हमें, फिफ्टीन पुट करके एंटर कर लेंगे।
तो ये हमारा पहला सर्किल कॉपी हो गया। ए प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और कितने डालने हैं, कितने हमें बनाने हैं, फाइव पुट करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, डिस्टेंस डाल देंगे फिफ्टीन, एंटर कर देंगे, राइट क्लिक करेंगे और एंटर प्रेस करके बाहर आ जाएंगे। देखिए कितनी आसानी से हमने उस सिंपल से ट्रिक को इस्तेमाल करके इस टाइप की ड्राइंगों को ड्रॉ कर लिया। तो आई होप आपको ये ट्रिक पसंद आया होगा और वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। तो इस टाइप के ट्रिक्स के लिए और AutoCAD से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching this video.